स्वागत है दोस्तों, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे एलपीटी, एलपीटी के बारे में। तो देखिए दोस्तों, अगर ट्रस्ट करते हो तो ही देखिए, वरना आप स्किप करके कोई और की वीडियो देख सकते हैं। भले ही पाँच व्यू या आए या दस व्यू आए, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, बस जो रियलिटी है मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मुझे पता है कि बहुत सारे कैंडिडेट भाई बहन ऐसे होंगे जो SBI CLERK मेंस जिनको लग रहा होगा क्लियर हो जाएगा, IBPS CLERK mains clear हो जाएगा, लेकिन उनका माइंड में एलपीटी का इशू चल रहा होगा कि एलपीटी में क्या होगा। सिंपल सा आंसर दूं आपको, सिंपल सा। देखिए, आपका एलपीटी में क्या होगा वो आपको भी पता नहीं है। वो जहाँ पर एलपीटी कंडक्ट होगा वो अथॉरिटी पे डिपेंड करता है आपको ले कि नहीं ले। फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन ये है। मान लीजिए आपको लैंग्वेज नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है, वो अथॉरिटी पे डिपेंड करती है आपको ले कि नहीं ले। मान लीजिए आपको लैंग्वेज आता है, लैंग्वेज आता है, फिर भी अथॉरिटी पे डिपेंड करती है। क्यों मैं कह रहा हूँ, जैसे एसबीआई मैंने पहले भी ये एग्जांपल दिया है, एक स्टेट है जहाँ की तीन लैंग्वेज आपको आती है और एक बंदा है जिनको तीन लैंग्वेज आती है, एक बंदा है जिसमें से उसको एक ही लैंग्वेज आता है। तो वो अथॉरिटी पे डिपेंड करता है, उसका माइंडसेट कैसा है कि किसको ले। अब आप ये बोलोगे कि जितना पोस्ट है उतना तो सिलेक्शन हुआ है ना, तो वो कैसे नहीं लेंगे। देखो भाई, बैकलॉग भी होता है वैकेंसी, याद रखना। वो वैकेंसी खाली चला जाए उसको फ़र्क नहीं पड़ता है, वो डिपेंड करता है अथॉरिटी पे डिपेंड करता है क्या करें नहीं करें। तो देखिए दोस्तों, एक सिंपल सा आंसर है कि भले ही आपको कुछ आता है नहीं आता है, फिर भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो डिमोटिवेट होने की बात नहीं है, लेकिन एक रियलिटी है कि आप लैंग्वेज एटलीस्ट जानो, एटलीस्ट सीखो, क्योंकि जहाँ पे एलपीटी कंडक्ट होगा उनको लगे कि हाँ आप कोशिश की हो सीखने का या सीख रहे हो, ठीक है। और ये सीखने का कोशिश करना या आप सीख रहे हो जो भी है, ये एसबीआई में एक्चुअली देखा नहीं जाता उतना। एसबीआई बहुत स्ट्रिक्ट है एलपीटी के रिगार्डिंग, जितना मुझे नॉलेज है एसबीआई बहुत स्ट्रिक्ट है। हो सकता है आपको लैंग्वेज नहीं आता, आपको टर्मिनेट कर दे, डायरेक्ट टर्मिनेशन कर दे। तो आप समझ गए। बाकी अथॉरिटी पे डिपेंड करती है, SBI CLERK के अथॉरिटी पे डिपेंड करती है आपको ले कि नहीं ले, वो आपकी किस्मत की बात है। और IBPS CLERK पे अगर बात करें तो इसमें एक अच्छा सा बात क्या है, मीठा सा बात क्या बोलूँगा यहाँ पे। मान लो मान लीजिए आप लैंग्वेज नहीं आता आपको, आप सीखने की कोशिश कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो या कुछ हद तक आप सीख चुके हो, तो आपको क्या होगा, इसमें आपको बेनिफिट मिल सकता है। और IBPS CLERK में मेरे बहुत सारे भाई बहन हैं बाहर से काम कर रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट के भी हैं, बाहर से भी है, इतना दिक्कत नहीं आता है IBPS CLERK में, तो इतना टेंशन लेने की बात ही नहीं है, ठीक है। तो इतना टेंशन लो, टेंशन लेने की बात है तो SBI CLERK में, ठीक है, टेंशन लेने की बात है SBI CLERK. मान लो आप मिजोरम से अप्लाई कर दिए हो, आप सोच रहे हो कि आपका सिलेक्शन हो जाए, आपको लैंग्वेज आता नहीं है, क्या होगा, आप क्या, क्या लगता है आपको? डेफिनेटली आपका सिलेक्शन नहीं होगा।
लेकिन एक पॉइंट आपको रख देता हूँ, कैसे सिलेक्शन होगा वो अथॉरिटी पे डिपेंड करता है। आप अथॉरिटी को क्या कर सकते हो, कैसे हैंडल कर सकते हो, तो वो अथॉरिटी पे डिपेंड करता है। तो S B I, S B I में LPT का रिस्क ज़्यादा है IBPS CLERK से। S B I is greater than IBPS CLERK, ये बात याद रखना। तो दोस्तों सिंपल सा बात है, एट दी एंड में आप कहीं से भी अप्लाई किए हो, आपका लग रहा है कि मेंस क्लियर होगा, LPT होने वाला है, अगर आप रिजल्ट के बाद ये वीडियो देख रहे हो तो टेंशन ना लेना, अभी भी टाइम है, कोशिश करना कुछ लैंग्वेज सीखने का, कोशिश करना, कोशिश करना कुछ भी, क्योंकि LPT टोटली अथॉरिटी पे डिपेंड करती है। ठीक है दोस्तों, तो I hope आप समझ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी था, बहुत लोग कंफ्यूज थे इसमें, तो अगर आप ट्रस्ट करके यहाँ तक देखे हो तो थैंक यू सो मच, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ऑल द बेस्ट जिनका भी फर्स्ट अप्रैल को रिजल्ट आने वाला है, जिनका भी रिजल्ट है, ऑल द बेस्ट, और SBI CLERK मेंस के लिए भी ऑल द बेस्ट.